Hindi Club में फिर से आपका एक बार स्वागत है। ये वीडियो विशेष रूप से राष्ट्रीय शिक्षा नीति से संबंधित है, यानी नई शिक्षा नीति 2020 से संबंधित है। आप भी शिक्षक बनने वाले हैं तो इसके बारे में जरूर जानना चाहिए कि क्या कुछ हो रहा है। इसके साथ ही आपको बताते चले कि ये न्यूज़पेपर कटिंग हिंदुस्तान न्यूज़पेपर का है, आज का है, यानी 6 अक्टूबर 2021 का, पटना का संस्करण है, पेज नंबर टू। इसका हेडिंग बनाया गया है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति लागू करने को प्रखंड तक बनेगी प्रबंधन इकाइयां। देखिए, इसमें एक चीज मैं क्लियर कर देना चाहता हूं कि इसमें कुछ क्वेश्चन भी पूछे गए हैं जो शिक्षक बनने से संबंधित है, वो लास्ट में है, तो उसे जरूर सुन लीजिए क्या कुछ लिखा गया है और इस पे आप क्या सोचते हैं वो कमेंट में जवाब जरूर दीजिएगा। इसका सब हेडिंग है, अपर मुख्य सचिव बोले अनुशंसाओं को लागू करने की दिशा में काम आगे बढ़ाया जाएगा। नीचे लिखा गया है, नई शिक्षा नीति 2020 को बिहार में जमीन पर उतारने को लेकर जल्द ही तीन स्तरों पर कार्यक्रम प्रबंधन यूनिटें बनेगी। राज्य, जिला और प्रखंड स्तर पर प्रोग्राम मैनेजमेंट यूनिट के अस्तित्व में आने के बाद इस नीति की अनुशंसा को लागू करने की दिशा में काम आगे बढ़ाया जाएगा। राज्य से लेकर प्रखंड तक के इन इकाइयों में विभागीय अधिकारियों के अलावा समाज के समझदार और शिक्षा के क्षेत्र में स्वानुराग से योगदान देने वालों को भी जोड़ा जाएगा और उनकी विशेषज्ञता का लाभ लिया जाएगा। एनपी 2020 को बिहार में किस तरह लागू करें, यह क्या है, इसकी खासियतें क्या है और बिहार के संदर्भ में इस नीति के प्रयोजन पर अभिलेख भवन सभागार में दिन भर राज्य के सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी, सभी क्षेत्रीय शिक्षा उपनिदेशक और सर्व शिक्षा के कार्यक्रम पदाधिकारियों के बीच मंथन हुआ। यानी ये सारी चीज़ों के 2020 जो एनपीई है तो ये क्या है, किस तरीके से लागू किया जाए, क्या किया जाए, इस पे पूरा दिन भर मीटिंग हुआ है, मंथन हुआ है। शिक्षा विभाग की ओर से यह कार्यशाला नई शिक्षा नीति की समझ विकसित करने के मकसद से आयोजित की गई। अपने उद्घाटन संबोधन में शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव संजय कुमार ने कहा कि शिक्षा स्व अनुशासन से आरंभ होती है। शिक्षा जो होती है स्व अनुशासन यानी खुद के अनुशासन से, स्वयं अनुशासन से ये आरंभ होती है, शुरुआत होता है। यह स्व अनुशासन जब बड़े स्तर पर होता है तो विद्यालय, कार्यालय और समाज में बदलाव आता है। कोई ये चीज़ उन्होंने अच्छा कहा है कि ये स्व अनुशासन से होता है, ऐसा नहीं कि कड़ा रूप से आप अनुशासन करें और ये बड़े स्तर पे हो तो विद्यालय, कार्यालय और समाज में बदलाव आता है। लेकिन एक चीज, चलिए आगे उस पर बात करेंगे, थोड़ा सा सुन लेते हैं क्या कुछ उन्होंने कहा है। उन्होंने एनपी को शिक्षा के लिए जरूरी बताते हुए संजीदगी से इसे जमीन पर उतारने में अधिकारियों को अपनी अपनी भूमिकाएं सुनिश्चित करने को कहा। ये भी बिल्कुल अच्छा चीज़ है। संजय कुमार ने पटना हाईकोर्ट द्वारा अधिकारियों के बच्चों के सरकारी स्कूलों में पढ़ने को लेकर मांगी गई रिपोर्ट को उद्धत करते हुए कहा कि राज्य के सरकारी स्कूलों में शिक्षक बनने के लिए मारा मारी है, लेकिन शिक्षक ही अपने बच्चे को सरकारी स्कूलों में क्यों नहीं पढ़ा रहे हैं। ये यही इसी पे मैं चाहता हूं कि आप कमेंट करें, इसीलिए मैं, मैंने ये वीडियो भी बनाया है। इन्होंने कहा कि जो भी सरकारी स्कूल है वहाँ पे शिक्षक बनने के लिए मारामारी है। शिक्षक बनने के लिए क्या है, मारामारी है। एक बात जनरल भाषा में आप बताइए, सभी जितने व्यूअर्स हैं, जितने लोग देख रहे हैं, और इस वीडियो को शेयर भी कीजिए जो शिक्षक बनने वाले हैं उनके पास, कि अभी जो शिक्षक बनने के लिए मारामारी है तो क्यों है मारामारी शिक्षक बनने, क्या रिक्ति नहीं है? क्या बिहार में शिक्षकों की उतने पद खाली नहीं है? या क्या आप और कोई काम और कोई वैकेंसीज सरकारी विभाग में निकाल लें जहां जा सकते हैं अभ्यर्थी? बिहार के लेवल पे कोई और वैकेंसीज निकाल रहे हैं? आपने प्रधान शिक्षक का पद निकाला, आपने प्रधानाध्यापक का पद निकाला, लेकिन आपने एक्सपीरियंस भी उसमें डाला। कौन सा ऐसा पद है जो, या कौन सा ऐसे टेक्निकल कार्य, या कौन सा ऐसा बिहार में आपने मतलब आ, कुछ लगा दिया है जहां पे जाके अभ्यर्थी जॉब कर सके? कोई बड़ा सा मतलब दिल्ली वगैरह में तो मिल भी जाता है, जहां जाके गुजरात में, दिल्ली में सारे बिहार वासी वहां जाते हैं, पलायन होके जाते हैं, वहां पे जाके रोजगार मिलता है उन्हें, वहां काम मिलता है। यहाँ पे कौन सा आपने फैक्ट्री लगाया, क्या लगाया है जहां पे जाएं अभ्यर्थी? और रही बात शिक्षकों का मारा मारी जो बात करने का, ये मुझे बहुत बुरा लगा। आपको कैसा लगा बताइएगा। मारा मारी का क्या वो जबरदस्ती जा रहे हैं क्या कि नहीं हमको शिक्षक बनना ही है? जो अभी बहाली चल रहा है वन टू एट का 2019 का बहाली है, एस्टेट हो चुका है 2019 से हो चुका है। सीटें आपने कहा कि सब पंचायत में शिक्षक रहेंगे, हर पंचायत में शिक्षक आ, मतलब स्कूल रहेगा, हर पंचायत में आपका नौवीं का पढ़ाई होगा, नौवीं का पढ़ाई कराइए, वहां पे नए शिक्षक नहीं हो सकते हैं। आपने यहाँ पूछा कि शिक्षक ही अपने बच्चे को सरकारी स्कूलों में क्यों नहीं पढ़ा रहे? यह सोचनीय है और यह संकेत देता है कि शिक्षक मानते हैं कि कहीं ना कहीं कमी है तो हमें उस कमी को मिलकर दूर करना है। कहीं ना कहीं ये कमी है, कमी तो है ही, शिक्षकों की कमी है। आपने कभी देखा है भवन, सरकारी स्कूल का भवन देखिए, प्राइवेट स्कूल का भवन देखिए, वहां बैठने का स्टाइल देखिए, सारा चीज देखिए। आप प्राइवेट स्कूल का देखिए, शिक्षकों को देखिए, सरकारी स्कूल में शिक्षकों को देखिए, वहां शिक्षकों को देखिए।
अगर आप जितने भी शिक्षक कमी है आपके पास, मतलब आपके पास जितने बच्चे आते हैं उस हिसाब से अगर आप शिक्षक रखते हैं, और जो आपने कहा कि जो राष्ट्रीय नई नीति है एनपी 2020 है, अगर इस नीति के तहत जो कहा जाता है कि इतने बच्चों पे इतने शिक्षक चाहिए, सब्जेक्ट वाइज आप देते हैं, केवल बस उससे ज़्यादा नहीं, उससे कम भी नहीं रखिए, उतना रखिए और देखिए कि क्यों नहीं जाते। किसी भी तरह का कमी मत दीजिए। आपने कहा कि क्यों नहीं जाते हैं प्राइवेट स्कूल में, क्यों नहीं जाते, क्यों शिक्षक नहीं पढ़ाते हैं। आपने कभी सोचा है कि कोई भी, कोई भी, मैं प्रैक्टिकल कह रहा हूं, कोई भी टीचर है, शिक्षक है, उनकी सैलरी आप कब देते हैं? तीन महीने, चार महीने अगर किसी का सैलरी रोक दिए जाए, आज ही 900 करोड़ के कितना आवंटन हुआ है प्रारंभिक के लिए वेतन का, अगर किसी का सैलरी एक मंथ दो मंथ रोक लीजिए तो दिक्कत नहीं होगा। प्राइवेट स्कूल में दस रुपया ही मिलता है, लेकिन टाइमली मिलता है उन्हें, प्रत्येक मंथ मिलता है उन्हें, तीस तारीख को, इकतीस तारीख को, पंद्रह तारीख तक मिल जाता है, नहीं को वो छोड़ के किसी और स्कूल में चला जाता है, कम पे ही जाता है लेकिन छोड़ के चला। लेकिन प्राइवेट स्कूल में भी देखिए कम कहाँ मिलता है, उन्नीस हज़ार बीस हज़ार मिलता है। तो देखिए अगर आप कहीं स्कूल में प्रैक्टिकल एकदम सोचिए, पहला चीज़ कि आपने भवन बनाया, स्कूल बनाया, उसमें आप ध्यान से देखिए कि कहाँ कैसा है, और प्राइवेट स्कूल का भी देख लीजिए भवन और जो भी बेंच वगैरह बैठने वगैरह का वो देख लीजिए, ठीक है, यहाँ तक ठीक है। चलिए व्यवस्था आपने जो भी रखा है, पानी वगैरह सारा चीज़ अपना व्यवस्था देख लीजिए। दूसरा चीज़ आप देखिए कि क्यों पढ़ाते क्यों नहीं है, ये भी देख लीजिए। अब अब छोटे बच्चे को आप बोरा वगैरह दे देते, वहाँ पढ़ता है सब, और वहाँ प्राइवेट में देखिएगा तो उसके लिए भी बेंच वगैरह है, आराम से बैठता है, आराम से को, भाई कोई भी भेजेगा को देखेगा ना कि मेरा बच्चा यहाँ जाता है ऐसे बैठता है, हाई बेंच लगा हुआ है, सारा चीज़ लगा हुआ है, और छोटे बच्चों में आप ऐसे ही बैठा देते हैं। तो पहला चीज़ ये प्राइवेट स्कूल का और सरकारी स्कूल में ये देख लीजिएगा, भवन से लेके भवन आपने बनवाया ठीक है, लेकिन वहाँ पे बैठने व्यवस्था वगैरह भी देख लीजिए। दूसरा चीज़ ये कि शिक्षक का देख लीजिए आपके शिक्षक कितने हैं। अगर दो शिक्षक ही स्कूल चला रहे हैं, दो शिक्षक ही पूरा चला रहे हैं विद्यालय, तो क्यों भेजेगा सरकारी स्कूल का ही क्यों भेजेगा, बाहर वाला क्यों भेजेगा? वो उसमें तो केवल गरीब के पढ़ते हैं और वैसे ही रह जाते हैं। अगर पूरा सब्जेक्ट के आप शिक्षक दीजिए वन टू फाइव का जितने बच्चे उसके औसत के हिसाब से आप दीजिए तो निश्चित रूप से जाएगा। तीसरा, अगर शिक्षक को प्रत्येक मंथ सैलरी आप नहीं देते, देना तो आपको है ही, ये सभी को पता है, लेकिन प्रत्येक मंथ नहीं देते, मान लीजिए कि हम ही आपके पास काम करते हैं या हम ही यूट्यूब पे काम करते हैं, चाहे कहीं भी काम करते हैं, अगर ये मुझे पर मंथ नहीं दे, पर मंथ नहीं देगा, ज़ाहिर सी बात है मुझे एक्स्ट्रा काम करना पड़ेगा, छोड़ के तो नहीं जा सकता। अगर कोई शिक्षक है तो वो तो छोड़ के नहीं जा सकता है, छोड़ के तो जाएगा नहीं कि बहुत मुश्किल से सरकारी नौकरी मिला है, दोबारा मिलेगा नहीं। आ, हमको पता है कि ये पैसा मिलेगा, लेकिन आप बताइए घर का खर्च चलता है, प्रैक्टिकल मैं बता रहा हूँ, घर का खर्च चलता है, घर का जब खर्च चलता है तो वो तो किसी से मांग के करेगा नहीं, कोई एक्स्ट्रा काम करेगा। और जब वो एक्स्ट्रा काम करेगा घर का खर्च चलाने के लिए एक्स्ट्रा, उसको पता है कि इस मंथ हमको पता नहीं सैलरी मिलेगा कि नहीं मिलेगा, तो ज़ाहिर सी बात है कि वो क्या करेगा, एक्स्ट्रा काम करेगा। जब एक्स्ट्रा काम करेगा वह ज़ाहिर सी बात है थकेगा, और जो बच्चों को पढ़ाने वाला काम है वो माइनस होगा, तभी जाके वो एक्स्ट्रा काम करेगा। वो चाहेगा कि स्कूल से भाग जाए। आपने कहा है, मतलब पता नहीं किस न्यूज़ में, आज ही के पेपर में न्यूज़ में आप ही ने कहा है कि सारा जांच होना चाहिए, ये होना चाहिए, हमेशा जांच करते रहिए। जांच किस स्तर पे आप कर रहे हैं? क्यों भाग रहा है शिक्षक? कभी आपने सोचा है क्यों भाग रहा है शिक्षक स्कूल से? जब उसका पेट भर जाएगा ना, प्रत्येक मंथ मिल जाएगा, हाँ इकतीस तारीख को आपके अकाउंट में इतना पैसा गया, प्रत्येक मंथ के इकतीस तारीख को आपके अकाउंट में इतना पैसा गया, एडवांस दे दीजिए, इकतीस तारीख को जा रहा है प्रत्येक मंथ। लेकिन क्योंकि प्रत्येक मंथ कुछ ना कुछ खर्च होता है, प्रत्येक मंथ उसका कुछ ना कुछ खर्च होता है, उसको उसका अपना परिवार है, उसका अपना बच्चा है। अगर आप उसको प्रत्येक काम तो ले रहे हैं, प्रत्येक मंथ आप उसको नहीं दीजिएगा कि जाहिर सी बात है कि वो क्या करेगा, इसके लिए एक्स्ट्रा काम करेगा। और जब वो खुद जानता है कि हमको प्रत्येक मंथ सैलरी नहीं मिल रहा, हमको एक्स्ट्रा काम करना पड़ रहा है, तो जाहिर सी बात है मैं स्कूल में कम समय देना चाहता हूँ, घर पे जाके कुछ काम करूँगा, चाहे कहीं और काम करूँगा, कुछ पैसा मिल जाएगा तो मेरा इस महीने का चल जाएगा, जो वो पैसा मिलेगा तो हम ये करेंगे। तो सबसे ज़रूरी है इस सिस्टम को, इस चीज़ को ठीक करना कि सैलरी उन्हें टाइमली मिले ताकि उन्हें अन्य काम नहीं करना पड़े, यानी नहीं सोचना पड़े कि अगले मंथ में हमको कहाँ से पैसा मिलेगा, ये नहीं सोचना पड़े। यानी सोचना, उनके बारे में सोचना आपका काम है। अगर आपने शिक्षक रखा है तो उनके बारे में सोचना, अगले मंथ का उनके परिवार का भरण पोषण कैसे होगा, ये सोचना आपका काम है। तो प्रत्येक मंथ उन्हें सैलरी मिलना चाहिए। जो शिक्षकों की कमी है वो शिक्षक आ, मतलब मान लीजिए अभी अपने पंचायत में हाई स्कूल या प्लस टू खोल दिया, अपनी हाई स्कूल नौवीं के कक्षा चालू किया, लेकिन जहाँ भी प्लस टू आप नाइन टेंथ को प्लस टू किए हैं तो वहाँ भी जाहिर सी बात है कि शिक्षक चाहिए, तो उसको रिक्ति को पूरा कीजिए। अगर वन टू फाइव का स्कूल है तो वहाँ पे बेंच वगैरह या कुछ नहीं है, हाई बेंच वगैरह, वहाँ भी लगवाइए। अब भवन बनवाइए ताकि हो सके प्रत्येक क्लास के लिए, वन, वन के लिए ये है, टू के लिए ये है, थ्री के लिए ये है, फोर के लिए ये है, फाइव के लिए है, और सबके लिए टीचर होना चाहिए, कमी नहीं होना चाहिए।
स्कूल ड्रेस लागू ही है, स्कूल ड्रेस में आए सब। देखिए कितने अच्छे तरीके, कुछ करना ही नहीं है। एक बार अगर इतना अमल आप कर देते हैं तो ये कहना नहीं पड़ेगा कि सरकारी स्कूल क्या है। आप हमेशा दिल्ली से कंपेयर करते हैं, हमेशा दिल्ली से कंपेयर होता है, यहाँ का हमेशा कंपेयर होता है। कभी वहाँ का देखिए, यहाँ का देखिए, दोनों में अंतर पता चल जाएगा। ऑटोमेटिक सुधर जाएगा, ऑटोमेटिक सारा चीज़ सुधर जाएगा, सैलरी वगैरह सारा चीज़, उसका पेट भर दीजिए। शिक्षक के बारे में आप सोचिए, जो भी बच्चे हैं उसके बारे में सोचना है कि वहाँ शिक्षकों की भर्ती करा दीजिए। जो व्यवस्था है, व्यवस्था आराम आराम से ठीक हो, व्यवस्था बाद में ठीक कीजिए, ये दोनों ठीक कीजिए ना। आपने कहा मारा मारी, मारा मारी किस स्तर का है भाई? 2019 से पड़ा हुआ ना, 2019 से चल रहा है और ये आपका 21 खत्म होने जा रहा है, 22 में जा रहे हैं अब हम। अगर 19 में कंप्लीट कर, वो भी रिक्ति आपका 2020 का नहीं है, पूरा रिक्ति आपने नहीं लिया, ये फिर से पूरा सीट खाली हो रहा है जो आपका अरे सातवें चरण में होगा। 2011 का रिक्ति से आप चल रहे हैं ना, जो हाई स्कूल प्लस टू का हुआ है, जो बचा हुआ रिक्ति फिर कह रहे हैं कि सातवें चरण में 2022 में होगा। तो आप पूरा कहाँ कर रहे हैं कि मारामारी कह रहे हैं? पूरा करते तब तो मारामारी हुई, पहले क्या हुआ उसके बारे में बात नहीं कर रहे, जो अभी करंट में हो रहा है उसके बारे में बातचीत हो रहा है। चलिए आगे लिखा गया है, इसे मिलकर दूर करना चाहिए। जी हाँ, दूर होगा, लेकिन आपको इस पे जरूर सोचना चाहिए। मौके पर माध्यमिक निदेशक मनोज कुमार, प्राथमिक निदेशक अमरिंदर कुमार सिंह, पटना के डीओ अमित कुमार, बीईपी की रश्मि रेखा आदि मौजूद रहे। छह डीओ और दो आरडी को कारण बताओ नोटिस आदि ये मौजूद नहीं थे, जिसके कारण कारण नोटिस है। तो देखिए, सबसे जरूरी है कि अगर गवर्नमेंट सोचता है या कुछ करता है तो खुद के अंदर भी झांकना चाहिए। ये मैं ये नहीं कह रहा हूँ, मैं विरोध नहीं कर रहा हूँ, मैं बातों को, सब किसी को छूट है बोलने का, तो मैं अपनी बातें रख रहा हूँ। हमेशा अभ्यर्थी सीटेट वगैरह निकाल के पूछते हैं कि सातवां चरण कब होगा, हमेशा कहते तीसरा चरण कब होगा, हमेशा पूछते हैं कब होगा, किसी को नहीं पता, फिक्स डेट भी नहीं बताते हैं, केवल ये कहते हैं मारामारी है शिक्षक बनने के लिए। कितने को नियुक्ति पत्र मिल गया 2019 से अभी तक? चलिए, कहना नहीं चाहिए लेकिन क्या करें, कहने का मन करता है। लेकिन ये अच्छा है कि आपने सबको बैठाया राष्ट्रीय शिक्षा नीति के लिए और ये बताया कि क्या है, किस तरीके से करना चाहिए, बहुत अच्छी बात है इसमें, लेकिन बहुत सारी चीज़ भी हैं जो फॉलो करना चाहिए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक देखते रहे, बने रहे Hindi Club पे। धन्यवाद, बाय बाय।
सब्सक्राइब कीजिए Hindi Club को, दबाइए इस बेल आइकॉन को ताकि हमारा वीडियो आपको मिले सबसे पहले। शेयर करें अपने दोस्तों के साथ ताकि वो भी इसका लाभ उठा सके। ये सब बिल्कुल फ्री है।